आज के अपने इस वीडियो में हम e sound words देखेंगे। जैसा कि हम सबको पता है ववल्स फाइव होते हैं ए ई आई ओ यू और हर ववल की दो साउंड्स होती हैं, short sound और Long Sound. तो आज हम अल्फ़ाबेट ई यानी ववल ई के दोनों साउंड वर्ड्स देखेंगे। देखिए ई की दो साउंड है, short and long. Short sound में हम कैसे प्रोनाउंसिएशन करते हैं, उसकी फोनिक साउंड की हेल्प से, ठीक है। और Long Sound में जो अल्फ़ाबेट का नेम होता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताती हूँ। हमने यहाँ लिखा एस ई टी। यहाँ ई हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे, जो इसकी फोनिक साउंड है। ई की फोनिक साउंड क्या होती है, ए, स एट, स एट, सेट। और Long Sound में हम उसका पूरा अल्फ़ाबेट पढ़ते हैं। स, यहाँ पे ई क्या पढ़ेंगे, ई, स ईट, सीट। पूरा ई आ रहा है ना, और यहाँ क्या आ रहा है, फोनिक साउंड आ रही है। जैसे ब एट बैट, ब एट बैट। और यहाँ हमने लिखा बी ई ए टी, ब ईट बीट। यहाँ पे ए, यहाँ पे ई, बैट बीट, सेट सीट। अब हम कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। S E T set, B E T bet, B E D bed, R E D red, P E N pen, T E N ten, H E N hen, N E T net. सब में हमारी फोनिक साउंड यूज हो रही है। W E T wet, G E T get. तो ये सब क्या थे, short sound के एग्जाम्पल। अब हम सीखेंगे Long Sound के example. S E A T seat, B E A T beat, T R double E tree, F R double E free, S double E D seed, R E A D read. F double E T feet. H E A T heat. P double E L peel. D E A L deal. तो चिल्ड्रन, ये थे हमारे कुछ short and long sound के examples. Learn it carefully. Bye bye, have a good day.